नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatya News पर और मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। खबरों की शुरुआत करते हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में होटल और साप्ताहिक बाजार खुलने का रास्ता अब साफ हो गया है। दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने होटल खोलने के संबंध में औपचारिक आदेश जारी कर दिए हैं। यह आदेश दिल्ली के हर इलाके में स्थित होटलों पर लागू होगा। दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की ओर से जारी आदेश के मुताबिक कंटोनमेंट जोन में पड़ने वाले होटलों को खोलने की अनुमति नहीं होगी। सभी होटलों को केंद्र सरकार की ओर से जारी किए गए दिशा निर्देशों और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर का पालन करना होगा। साथ ही साप्ताहिक बाजार को भी होटल ट्रायल बेसिस पर खोलने की अनुमति होगी। साप्ताहिक बाजार 24 से 30 अगस्त के बीच ट्रायल बेसिस पर खोले जाएंगे। हर नगर निगम के प्रत्येक जोन में हर दिन एक साप्ताहिक बाजार खोलने की अनुमति होगी। 30 अगस्त के बाद स्थित, स्थिति का मूल्यांकन कर साप्ताहिक बाजार खोलने या बंद करने के संबंध में निर्णय लिया जाएगा। गौरतलब है कि डीडीएमए की 19 अगस्त को हुई बैठक में होटल के साथ ही ट्रायल बेसिस पर साप्ताहिक बाजार खोलने का निर्णय लिया गया था। इससे पहले होटल खोलने की अनुमति देने के दिल्ली सरकार के फैसले पर एलजी ने रोक लगा दी थी। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर एलजी को अपना आदेश वापस लेने के निर्देश देने की मांग की थी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। डीएमआरसी अगले महीने से मेट्रो ट्रेनों का संचालन शुरू करने की तैयारी में जुटा हुआ है। बताया जा रहा है कि सितंबर के पहले सप्ताह में दिल्ली एनसीआर में मेट्रो का संचालन शुरू होने की उम्मीद है। डीएमआरसी के कार्यकारी निर्देशक अनुज दयाल पहले ही कह चुके हैं कि दिल्ली मेट्रो ट्रेनों और स्टेशनों पर कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव के सभी इंतजाम कर लिए गए हैं। केंद्र सरकार द्वारा अनुमति देने के साथ ही मेट्रो ट्रेनों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि केंद्रीय दिल्ली सरकार ने केंद्र के पास प्रस्ताव भेजा है, जिसमें मेट्रो परिचालन शुरू होने के पहले सप्ताह में सिर्फ सरकारी कर्मचारियों को ही यात्रा करने का मिलेगा, जिसके बाद समीक्षा की जाएगी और हालात ठीक रहने के सभी रहने के लिए ट्रेनों का सफर मुहैया होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने आईएसआईएस से जुड़े एक खूंखार आतंकी को अरेस्ट कर लिया है। दिल्ली के धौलाकुआ रिज रोड के पास एनकाउंटर के बाद पुलिस ने अबू यूसुफ नामक आतंकी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार किए गए आतंकी के पास से आईईडी समेत कई हथियार बरामद किए गए हैं। जानकारी के मुताबिक आईएसआईएस के आतंकियों ने दिल्ली में लोन वोल्फ अटैक का प्लान बनाया था। इसके निशाने पर दिल्ली की कई बड़ी हस्ती, हस्तियां शामिल हैं। ये दिल्ली में बड़ा आतंकी हमला करने की योजना में थे। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली पुलिस को जानकारी मिली और दिल्ली में कुछ लोग इस आतंकियों को संसाधन भी उपलब्ध करा रहे थे। पुलिस इनकी तलाश में लगातार छापेमारी कर रही है। यहां बता दें कि पहले ही यह अलर्ट जारी करा जा चुका है और आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के तीन खूंखार आतंकी पाकिस्तान के रास्ते भारत में दाखिल हो चुके हैं। ये तीनों आतंकी दिल्ली में कोई बड़ा आतंकी हमला कर सकते हैं और इनके निशाने पर दिल्ली में रहने वाले वीवीआईपी हैं। जैश ए मोहम्मद के इन आतंकियों के नाम गुलजान, जुमान खान और शकील अहमद बताए गए हैं। इनके पास पाकिस्तान के अलावा अफगानिस्तान के पहचान पत्र भी हैं। बताया जा रहा है कि सूत्रों के मुताबिक ये बस, कार और टैक्सी से दिल्ली में घुस सकते हैं। सुशांत सिंह राजपूत की मौत की जांच अब सीबीआई के पास पहुंच गई है। सुशांत सिंह की मौत के करीब दो महीने बाद सीबीआई को जांच का जिम्मा सौंपा गया। सीबीआई के पास अहम सवाल यह होगा कि वह यह पता लगाएं कि मौत से पहले तेरह जून को आखिर क्या हुआ था, मौत से पहले सुशांत का व्यवहार कैसा था। सीबीआई के सामने यह जानना भी चुनौती होगा कि क्या सुशांत ने उस रात डिनर किया था, मौत के बाद सबसे पहले किसने शव को देखा था और मौत के बाद किसने शव को उतारा और किसको बुलाया गया। हालांकि सीबीआई को घटना के दो महीने बाद जांच का काम सौंपा गया है। ऐसे में सीबीआई को मामले की तह तक पहुंचने के लिए उन्हीं सबूतों, तस्वीरों, वीडियो और पोस्टमार्टम रिपोर्ट का सहारा लेना होगा। इस बीच अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जांच के लिए सीबीआई ने एम्स के डॉक्टरों की एक टीम बनाई है, जिसमें टीम में एम्स के चार डॉक्टर शामिल होंगे। इस जांच टीम का नेतृत्व डॉक्टर सुधीर गुप्ता करेंगे। डॉक्टरों की टी, ये टीम सुशांत के पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जांच करेगी और इस पर अपनी राय देगी। सीबीआई ने डॉक्टरों की इस टीम को सुशांत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सौंप दी है। इस रिपोर्ट के अलावा केमिकल रिपोर्ट भी शामिल है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का अध्ययन करने के बाद डॉक्टरों की टीम मुंबई जाएगी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। देश भर में आज से गणेशोत्सव का त्योहार मनाया जाएगा। लोग गणपति को घर लाकर विराजमान करने से लेकर उनके विसर्जन तक काफी धूमधाम से उत्सव मनाते हैं। दस दिन चलने वाले इस त्योहार पर गणपति की स्थापना की जाती है। गणेशोत्सव भाद्रपद माह की चतुर्थी से चतुर्दशी तक यानी दस दिन तक चलता है। इसके बाद चतुर्दशी को इनका विसर्जन किया जाता है। हिंदू धर्म में भगवान गणेश को अत्यंत ही पूजनीय माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार गणेश जी का नाम किसी भी कार्य से पहले लिया जाता है, इसलिए इन्हें प्रथम पूज्य भी कहा जाता है। वह गुणों के स्वामी हैं, इस वजह से इनका एक नाम गणपति भी है। इसके अलावा हाथी जैसे सिर होने के कारण इन्हें गजानन भी कहा जाता है। मान्यता है कि भाद्रपद की चतुर्थी को गणेश जी का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन गणेश चतुर्थी त्योहार मनाया जाता है। यह त्योहार पूरे भारत में हर्षोल्लास और उमंग के साथ मनाया जाता है।
फिलहाल खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Jansatya News के साथ। धन्यवाद।